जैसे आज कल खेतों में जाकर के विडियो सूट होता है मालूम है ना खेतों में जाकर के विडियो सूट होता है विपस्के लोगों को एक सिक्रेट वर्दान मिला हुआ है सिक्रेट वर्दान मिला हुआ जी और वर्दान ये कि ये लोग जिसका बुरा चाहेंगे उसका बलाई ही होगा एक उधान तो आप देखिए मौझूद है कि 20 साल हो गए क्या कुछ नहीं हुआ क्या कुछ नहीं किया गया लेकिन भलाई होता गया है तो आपको बड़ा सिक्रेट वर्दान है जी और भैसो तो ये लोग मुझे दिन रात कोशते रहते हैं और उनके लिए तो सबसे प्रिया नारा क्या है कि मोदी तेरी कब्र खुदेगी मोदी तेरी कब्र खुदेगी आदिनय जी अ क्यों पुरानी सोच वाले लोग रहते हैं आप बहुत-स हैमत नहीं है लेकिन वह कहते हैं कि देखो भाई जब कुछ सुब होता है कुछ मंगल होता है ज़ा घर में भीकॉष अच्छा होता है बच्चे भी कुई अच्छे कपड़े पहंता है ज़रा साप छुद्रा होता है तो काला तिला ठीका लगा देते हैं आज देश का जो मंगल हो रहा है चारों कुद्राफ viewpoint देश की जो चारों तरफ भावाई हो रही हो रही है इसके लिए भी मैं आपका द्रवाज करता हूँ आदनी अद्रिक जी पिछले तीन दिन से भी हमारे विपक्ष के साथ यो ने जी भर करके डिक्ष्णेरी खोल खोल करके जीतने अपशब्द मिलते हैं ले आए जीतने अपशब्दों का उप्योग कर सकते हैं भरपूर पता नहीं कहां कहां सा ले आते लेकिन अच्छा है थोड़ा मन का गुबार उनका निकल गया होगा थोड़ा मन हलका हुआ होगा इतने अब शब्द बोल लिए हैं तो और बैस होते हैं लोग मुझे दिन रात कोशते रहते हैं उनकी फित्रत है और उनके लिए तो सबसे प्रिया नारा क्या है मोदी तेरी कब्र खुदेगी मोदी तेरी कब्र खुदेगी यह इनकी पसंदिदा नारा है लेकिन मेरे लिए मेरे लिए इनकी गालिया यह अप्षब्दा यह अलोगतांत्री भाशा मैं उसका भी टॉनिक बना देगा और यह इसा क्यों करते हैं और यह क्यों होता है आज मैं सदन में कुछ सिक्रेट बताना चाहता हूं मेरा पक्का विश्वास हो गया है कि विपस्ट के लोगों को एक सिक्रेट बर्दान मिला हुआ है सिक्रेट बर्दान मिला हुआ है और बर्दान यह कि यह लोग जिसका बुरा चाहेंगे उसका बलाई ही होगा कि एक उधारन तो आप देखिये मौजूद है कि 20 साल हो गए क्या कुछ नहीं हुआ क्या कुछ नहीं किया गया लेकिन भलाई होता गया है तो आपको बड़ा सिक्रेट बर्दान है और मैंतीन उधारन से सिक्रेट बर्दान को सिद्ध करशकता हम을ं अपको ज्यान होगा है किन लोगों ने कहाँ ता बैंकिंग secular कि यह बैंक की शेक्टर दूप जाएगा, बैंकिक सेक्टर तबाह हो जाएगा, देश खतम हो जाएगा, देश परबाद हो जाएगा, नजाने क्या क्या कहा था, और बड़े बड़े विद्वानों को विद्वेशों से ले आते थे, उनसे कहलवाते थे, थाकि उनकी बात कोई नमाने तो साइद उनक हमारे बैंकों की सहत को ले करके भांती भांती की निराशा अफ़ा फ़लाने का काम इन्होंने पुर्जोस किया और जब इन्होंने बुरा चाहां बैंकों का तो हुआ क्या है हमारी पब्लिक सेक्टर बैंक्स नेट प्रॉफिट दो गुने से ज़्यादा हो गए इन लोगों ने फैन होन बैंकिंग गोटाले की बात इसके कारण देश को एन्पिये के गंबीर संकेट में डुबो दिया था बीते दिनों की बात हो रही है लेकिन आज जो उन्होंने एन्पिये का अंबर लगा के गए थे उसको भी पार करकर के हाँ एक नई ताकत के साथ निकल चुके है और आज सुमें निर्मला जी ने विस्तार से बताया है कि कितना प्रॉफिट हुआ है दूसरा उदाहरन हमारे डिभेंस के हेलिकॉप्टर बना लिए वाली सरकारी कमपनी हे ल ये हे ल को लेकर के कितनी भली बुरी बाते इन्होंने करी थी क्या कुछ नहीं कहा गया था है प्रवारी के लिए और इसका दूनिया पर बहुत मुक्षान करने वाली भांचा का प्रयोग किया गया था है । और नजाने क्या क्या कहा गया आता है एक चैल के लिए इतना ही नहीं जैसे आज कर खेतों में जाकर के वीडियो सूट होता है मालूम है ना खेतों में जा करके वीडियो सूट होता है सकते हैं वैसा ही उस समय है एचे एल फैक्टरी के दरवाजे पर मद्दिरों की सभा करके वीडियो सूट करवाया गया था और वहां के कामगारों को भड़काया गया था अब तुम्हारा कोई भविश नहीं है तुम्हारे बच्चे मरेंगे फ्यूके मरेंगे एचे एल डूब रहा है देश की इतनी महत्वपन इंस्टिटूट को इतना बुरा चाहा इतना बुरा चाहा इतना बुरा कहा कि वो सिक्रेट आज एचे एल सभलता की नई बलंदियों को छूरा है है एचे एल ने अपना हाइस्ट एवर यू एवर एवर हाइस्ट रेवन्यू रजिस्टर किया है इनके जी भरकर के गंबीर आरों के बाद बुज़ भी वहां के कामदारों को वहां के करमचारियों को उकसाने की भरपुर कोसिस के बावजूद भी आज है एचे एल देश की आन बान शान बनके उठराओ आदरियत बेची जिसका आप बुरा चाहते हैं वो कैसे आगे बढ़ता है मैं तीसरा उदान देता हूँ आप जानते हैं एल आईसी के लिए क्या का कहा गया था एल आईसी पर बात हो गई गरीबों के पैसे डूब रहे हैं गरीब कहा जाएगा बेचाने ने बड़ी मेहनत से एल आईसी में पैसा डाला है क्या कहें जितने उनकी कलपना शक्ती जितने उनके दरबारियों ने कागट पकड़ा दिये थे सारे बोल लेते देओं सारे बोल लेते थे लिक्ना आज एल आईसी लगातार मजबूत हो रही है शेर मार्केट में रुची रखने वाले को भी ये गरू मंत्र है कि जो सरकारी कंपनियों को ये लोग गाली देना आप उसमें दाव लगा दी गिये था अब अच्छा ही हो जो जो आधानियत देखिए ये लोग देश की जिन संस्ताओं की मृत्ति की गोशना करते हैं उन संस्ताओं का भाग्य चमक जाता है और मुझे विश्वास है कि ये जैसे देश को कोस्ते हैं लोगतंतर को कोस्ते हैं मेरा पक्का विश्वास है देश भी मजबुद होने वाला है लोगतंतर भी मजबुद वाला है और हम तो होने ही वाले है यह वो लोग है जिने देश के सामर्थ पर विस्वात नहीं हैं इन लोगों को देश के परिश्रम पर विस्वात नहीं है देश के पराक्रम पर विस्वात नहीं है कुछ दिन पहले मैंने कहा था कि हमारी सरकार के अगले टम में तीसरे टम में भारत दुनिया की तीसरी टॉप अर्थ रवस्वा बनेता आदनिया दग्जी आदनिया दग्जी अब देश के भविश्य पर थोड़ा सा भी भरोसा होता जब हम यह क्लेम करते हैं कि हम आने वाले पांच साल में तीसरे टम में हम देश की एकोनोमी को तीसरे पर लाएंगे ते जिम्मेवार विपक्ष क्या करता है वो सवाल पूस्ता है सवाल पूस्ता है अच्छा पर बताओ मिर्मुला जी बताओ कैसे करने वाले हो अच्छा मोदी जी बताओ कैसे करने वाले हो आप करोड में बताओ ऐसा करते हैं अब यह भी मुझे सिखाना पढ़ रहा है लेकिन अच्छा मोदी बताओ कैसे करने वाले हो